Hello friends, welcome all of you in quality and facts. दोस्तों, आज की वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं michael walzer के बारे में। michael walzer एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंकर है जिन्हें समुदायवाद यानी communitarianism के तहत पढ़ा जाता है। इनके दो तीन ऐसे विचार हैं जो अक्सर एग्जाम्स में आ जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में, जैसे जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन इन्होंने दी है just and unjust war book के अंदर, स्फेयर्स ऑफ जस्टिस बुक इन्होंने जो लिखी है उसके अंदर इन्होंने न्याय का जो सिद्धांत दिया है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, और इसके साथ साथ कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी जैसे जो सिद्धांत है वो इनके काफी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं।
सबसे पहले फ्रेंड्स आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। अगर आप NTA NET political science, assistant professor political science, Rajasthan college cadre, Haryana college cadre, Himachal Pradesh college cadre के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो QALITYANDFACTS पर कंप्लीट कॉन्सेप्चुअल कोर्स अवेलेबल है राजस्थान कॉलेज कैडर के लिए, हरियाणा कॉलेज कैडर के लिए और NTA NET political science के लिए। और ये एवरग्रीन कोर्स है, यानी आप जब मर्जी इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आपको रिकॉर्डेड वीडियो कंप्लीट मैनर में मिलेगी, आप अपना शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। इसके साथ आपको मॉक टेस्ट भी इसमें मिलेंगे और यूनिट वाइज भी आपको मटेरियल इसके अंदर मिल जाएगा। तो आप आज ही डाउनलोड करिए quality and facts application Google Play Store से।
तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन के तौर पर इनके जीवन परिचय को देख लेते हैं। इनका जो टाइम पीरियड है ये एक कंटेम्प्रेरी थिंकर है, 1935 से लेके अभी तक, यानी ये आज भी हमारे बीच मौजूद है। 1935 में इनका जन्म हुआ है। michael walzer एक प्रमुख आधुनिक न्यायशास्त्री, यानी इन्होंने जस्टिस के सिद्धांत दिए हैं, जैसे रॉबर्ट नोजिक, जॉन रॉल्स इत्यादि ने दिए थे, सेम इन्होंने भी न्याय का सिद्धांत दिया है। ये एक समुदायवादी यानी कम्युनिटेरियन थिंकर है और राजनीतिक विचारक और लेखक है। लेखक क्योंकि इन्होंने 27 से ज़्यादा प्रमुख किताबें लिखी है और 300 से ज़्यादा आर्टिकल इनके पब्लिश हुए हैं। इनका जन्म 3 मार्च 1935 को न्यूयॉर्क यानी अमेरिका के अंदर हुआ। वाल्जार की प्रमुख पुस्तक जस्ट एंड अनजस्ट वॉर है, जिसमें उन्होंने युद्ध और युद्ध नीति के मामले पर विचार किए हैं। उनका महत्वपूर्ण योगदान न्यायशास्त्र के तत्वों को सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में समझने में है। वाल्जार के विचारों का महत्वपूर्ण आधार उनका कम्युनिटेरियन जस्टिस सिद्धांत है। वे ये मानते हैं कि न्याय और न्याय की संरचना व्यक्तिगत और सामाजिक समूहों के संगठन, संगठन और अधिकार के सामर्थ्य पर निर्भर करती है।
तो दोस्तों सिंपल यहाँ पे क्या है कि न्यायशास्त्र के तत्वों को इन्होंने क्या है, सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में देखने की कोशिश की है। तो अभी तक जितने भी थिंकर हैं उन्होंने न्याय को क्या है, न्याय को इन्होंने बेसिकली राज्य द्वारा प्रदान की गई स्थितियाँ माना, जिसे आप भौतिक परिस्थितियाँ कह सकते हैं, यानी सभी को समान न्याय देना, सभी को समान अवसर प्रदान करना, सभी के साथ समान व्यवहार करना न्याय है। लेकिन michael walzer का दृष्टिकोण न्याय के प्रति सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में है, यानी संस्कृति के आधार पे और सामाजिक आधार पे न्याय देना। वॉल्जार के विचारों का महत्वपूर्ण आधार क्या है? कम्युनिटेरियन जस्टिस सिद्धांत है, यानी सामुदायिक न्यायिक सिद्धांत है, यानी समाज के अंदर जो समुदाय रहते हैं उन समुदायों के साथ किस तरीके से राज्य न्यायपूर्ण व्यवहार कर सकता है, किस तरीके से राज्य राज्य में रह रहे समुदायों के साथ जस्टिस कर सकता है, उनका संस्कृति के आधार पर और सामाजिक स्थिति के आधार पर। वे मानते हैं कि न्याय और न्याय की संरचना व्यक्तिगत और सामाजिक समूहों के संगठन संगठन और अधिकार के सामर्थ्य पर निर्भर करती है। जब हम इस सिद्धांत को, न्याय सिद्धांत को डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा। उनके राजनीतिक विचार, विचारों ने आपसी विचार विमर्श, नीतियों का निर्माण और सामाजिक न्याय के मामलों में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। 1971 में वॉल्जार ने रॉबर्ट नोजिक के साथ हार्वर्ड में पूंजीवाद और समाजवाद पर एक सेमेस्टर पाठ्यक्रम पढ़ाया। तो बेसिकली रॉबर्ट नोजिक हो, जॉन रॉल्स हो या michael walzer हो, ये तीनों हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर रहे हैं और michael walzer और रॉबर्ट नोजिक दोनों ने एक साथ मिलकर एक सेमेस्टर के अंदर यानी छह महीने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक पाठ्यक्रम पढ़ाया और पाठ्यक्रम दो दार्शनिकों के बीच एक बहस थी। ठीक है, पाठ्यक्रम क्या है जो पढ़ाया गया छह महीने, ये दो दार्शनिकों के बीच बहस थी। किसके बीच? रॉबर्ट नोजिक और michael walzer के बीच। और नोजिक का जो पक्ष था अराजकता राज्य और utopia, anarchy state and utopia 1974 में चित्रित किया गया। और वॉल्जार का जो पक्ष था न्याय के क्षेत्रों यानी स्फीयर्स ऑफ जस्टिस 1983 में व्यक्त किया गया, जिसमें वह जटिल समानता के लिए तर्क देते हैं। I hope आपको ये पृष्ठभूमि समझ आ गई होगी। तो michael walzer ने जो सेमेस्टर के अंदर पढ़ाया था और रॉबर्ट नोजिक ने जो सेमेस्टर के अंदर पढ़ाया था, दोनों ने जो अपने विचार रखे थे, रॉबर्ट नोजिक ने अनार्की स्टेट एंड यूटोपिया में वो प्रकाशित किए और michael walzer ने वो स्फीयर्स ऑफ जस्टिस 1983 के अंदर अपने विचार प्रकाशित किए थे।
राइटिंग्स की अगर बात करूं, पहले ही बता चुका हूं, इनकी प्रमुख राइटिंग्स आपको ध्यान रखनी होगी क्योंकि राइटिंग्स के मामले में 27 से अधिक राइटिंग्स इनकी और 300 से अधिक आर्टिकल, तो सारे याद रख पाना पॉसिबल नहीं है और सारे एग्जाम्स में आएंगे भी नहीं। तो प्रमुख रचनाओं में the revolution of the saints, a study in the origin of radical politics, obligation, essay on disobedience, war and citizenship 1970, political action 1971, just and unjust war 1977 और स्फीयर्स ऑफ जस्टिस 1983, दो तो इनके बहुत ज़्यादा प्रमुख हैं। Interpretation and social criticism on tolerance 1997, ये भी इनकी काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब है। Reason politics and passion 1999, politics and passion toward a more egalitarian liberalism, और ये किताब इनकी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इन्होंने क्या है, इन्होंने लिबरलिज्म की आलोचना की है, इन्होंने मार्क्सिज्म की आलोचना की है, इन्होंने इंडिविजुअलिज्म की भी आलोचना की है और इन्होंने समुदाय को इंपॉर्टेंट माना है, कम्युनिटी को इंपॉर्टेंट माना है, इगैलिटेरियन सोसाइटी को इन्होंने इंपॉर्टेंट माना है। Thinking politically, essay in political theory 2007, justice without boundaries 2008, the paradox of liberation, secular revolution and religious counter revolution 2015, a foreign policy for the left 2018। ये इनकी कुछ प्रमुख किताबें हैं। अब आगे इनके विचारों को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें समुदायवाद को थोड़ा सा यहाँ पे समझना पड़ेगा क्योंकि वाल्जर एक समुदायवादी विचारक है और अगर इन्हें हमें कंप्लीटली समझना है तो हमें समुदायवाद को समझना जरूरी हो जाता है। दोस्तों, समुदायवाद एक ऐसी विचारधारा है जो सामाजिक समूहों, संप्रदायों और सामाजिक मूल्यों की प्राथमिकता पर जोर देती है। इस दृष्टिकोण के अनुसार व्यक्ति की पहचान, स्वतंत्रता और संपत्ति समुदाय और सामाजिक संरचना के साथ जुड़ी होती है। समुदाय के बाहर व्यक्ति का कोई भी अस्तित्व नहीं है। तो सिंपल सी बात क्या है? सिंपल सी बात, जो सामाजिक समूहों को इंपॉर्टेंट दे, इंपॉर्टेंस देते हैं, संप्रदायों को इंपॉर्टेंस देते हैं, सामाजिक मूल्य या कल्चर आप इसको कह सकते हैं, जो सोशल कल्चर को प्राथमिकता देते हैं, उन्हें समुदायवादी कहा जाता है। और इनके अनुसार समुदाय के बाहर व्यक्ति का कोई भी अस्तित्व नहीं है। व्यक्ति जो भी होता है वो समुदाय के द्वारा ही बनाया होता है। जैसे एक हिंदू समुदाय में अगर कोई व्यक्ति रह रहा है तो उसके जो थॉट्स होंगे वो कहीं ना कहीं उसके रिलीजन से प्रभावित होंगे। एक इंसान आदिवासी समूह के अंदर रह, रह रहा है तो उसके जो थॉट्स होंगे, उसके जो विचार होंगे, वो कहीं ना कहीं आदिवासियों के जो विचार होते हैं उससे प्रभावित रहते हैं। समुदायवाद विचारधारा जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांतों के विरोध में 1970 के दशक के उत्तरार्ध में अस्तित्व में आई। यानी ये आप कह सकते हैं 1975 के बाद, 1975 के बाद जॉन रॉल्स की जो थ्योरी ऑफ जस्टिस थी उसकी आलोचना में समुदायवादी सिद्धांत की उत्पत्ति होती है। समुदायवाद के अनुसार समाज में संप्रदाय और संगठनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। समुदायवाद एक विचारधारा है जो व्यक्तिवाद और सामाजिक न्याय के मध्य संतुलन स्थापित करने का प्रयास करती है। यह महत्वपूर्ण है कि समुदायवाद व्यक्तिवाद का विरोध करता है, क्योंकि व्यक्तिवाद व्यक्ति को साध्य और समाज या राज्य को साधन मानता है। और यही जॉन रॉल्स की वो कोटेशन है, यही जॉन रॉल्स का वो बेसिक अजम्पशन है जिसके विरोध में समुदायवाद की उत्पत्ति हुई। जॉन रॉल्स क्या कहते हैं? जॉन रॉल्स कह लो या उनको व्यक्तिवादी या उदारवादी कह लो आप, क्योंकि जॉन रॉल्स क्या है? जॉन रॉल्स एक पॉजिटिव लिबरलिस्ट है, इन्हें व्यक्तिवादी भी कह सकते हैं आप, लेकिन ये पॉजिटिव लिबरलिस्ट है। इनका जो बेसिक अवधारणा थी, इन्होंने कहा आत्मन साध्य से पहले है, और यही वो पंक्ति है जिसके विरोध में समुदायवाद की उत्पत्ति हुई। आत्मन, आत्मन का मतलब होता है इंडिविजुअल, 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 ठीक है। और साध्य का मतलब है एंड, ठीक है। तो जॉन रॉल्स ने कहा कि व्यक्ति क्या है, वो साध्य से पहले है, एंड से पहले है। इंडिविजुअल क्या है, वो राज्य से पहले है। इंडिविजुअल क्या है, वो समाज से पहले है। इंडिविजुअल क्या है, वो सामाजिक संस्थाओं से पहले है। यानी इंडिविजुअल का विकास पहले होना चाहिए, तभी समाज और राज्य का विकास होगा। ये कहना है आत्मन साध्य से पहले है। लेकिन इसके विरोध में Michael Sandel, MacIntyre, Michael Walzer, इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा साध्य आत्मन से पहले है। इन्होंने उल्टा कहा, इन्होंने कहा साध्य आत्मन से पहले है। साध्य क्या है? समाज। साध्य क्या है? समाज। समाज की अगर आप भलाई करोगे, समाज की भलाई से क्या है? इंडिविजुअल की भलाई होगी। समाज अगर अच्छी उन्नति करेगा तो इंडिविजुअल भी अच्छी उन्नति करेगा। इस तरीके से इन्होंने क्या है, जॉन रॉल्स के ऑपोजिट अपनी बात रखी।
समुदायवाद साध्य को आत्मन से पहले मानता है और कहता है साध्य यानी समाज के विकास में ही आत्मन यानी व्यक्ति का विकास निहित रहता है। Michael Walzer के न्याय सिद्धांत को यहां पे देख लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब हम अ थ्योरी ऑफ जस्टिस पढ़ते हैं जॉन रॉल्स का, तो उसमें क्या है, उसमें सामाजिक न्याय की बात आती है, उसमें रिजर्वेशन के द्वारा, उसमें टैक्स के द्वारा लोगों के बीच इनइक्वालिटी को कम करने की बात की जाती है और उसमें अज्ञानता का पर्दा, वेल्स ऑफ इग्नोरेंस के द्वारा क्या है, न्याय लाने की बात की जाती है। जब हम रॉबर्ट नोजिक को पढ़ते हैं तो उनका एंटाइटलमेंट थ्योरी है, अधिकारिता सिद्धांत है न्याय का। वैसे ही Michael Walzer का जो न्याय सिद्धांत है वो कम्युनिटेरियन जस्टिस के ऊपर आधारित है, समुदायवादी न्याय के ऊपर आधारित है। वाल्जार का मत है कि न्याय और न्याय की संरचना व्यक्तिगत और सामाजिक समूहों के संगठन और अधिकार के सामर्थ्य पर निर्भर करती है। इनके अनुसार न्याय के मानकों और न्याय प्रक्रियाओं की स्थापना उन सामाजिक समूहों के अंतर्गत नियमों और मान्यताओं पर आधारित होनी चाहिए जो व्यक्ति के अधिकारों, जिम्मेदारियों और स्वाधीनता के प्रति समर्पित हो। वाल्जार का मत है कि समाज और संप्रदायों में व्यक्तियों के अस्तित्व, संपत्ति, स्वतंत्रता और समानता के अधिकारों की मान्यता और समर्थन करना चाहिए। यहाँ सामाजिक न्याय का महत्वपूर्ण तत्व, सामाजिक न्याय इनके न्याय का महत्वपूर्ण तत्व है जो सामाजिक समूहों को अवसर, संसाधनों और प्राथमिकताओं के अधिकार को संरक्षित करने के लिए प्रेरित करता है। उनके न्याय के सिद्धांत में यह भी शामिल है कि न्याय की प्राप्ति और वितरण को सामाजिक समूहों के बीच न्याय संगत रूप से किया जाना चाहिए ताकि सामाजिक न्याय, सामान्य हित और सामाजिक समरसता को प्राथमिकता मिले। बहुत सिंपल है इनके विचार को समझने के लिए। आज तक जितने भी विचारक हैं वो इंडिविजुअल की बात करते हैं कि इंडिविजुअल के साथ क्या है, वो न्याय होना चाहिए, इंडिविजुअल को ही प्राथमिकता दी जाती है। लेकिन Michael Walzer पहले ऐसे व्यक्ति है जिन्होंने न्याय को व्यक्तिगत ना मानकर सामाजिक समूहों और संगठनों और उनके अधिकारों के तहत स्वीकार किया। उन्होंने संप्रदायों में, जो संप्रदाय होते हैं, जो विभिन्न कम्युनिटीज होती है, विभिन्न जो समूह होते हैं, उसमें व्यक्ति के अस्तित्व, संपत्ति, स्वतंत्रता और समानता के अधिकारों की मान्यताओं का समर्थन किया है। यानी ये सामाजिक समूहों को प्राथमिकता देते हैं। अगर एक समूह के साथ, एक समूह के साथ अगर न्याय हुआ है तो आप कह सकते हैं उस समूह में रहने वाले सभी लोगों के साथ न्याय हुआ है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया की अगर बात करें, यहाँ पे हिंदू है, Michael Walzer के अनुसार यहाँ पे हिंदू है, यहाँ पे मुस्लिम है, यहाँ पे सिख है।
ठीक है, और भी बहुत से धर्म हैं। हिंदू फॉर एग्जांपल यहाँ पे 80 परसेंट है, मुस्लिम यहाँ पे 15 परसेंट है और 5 परसेंट। ये एग्जैक्ट नहीं मैं बोल रहा हूं, आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि किस तरीके से ये डिफाइन करते हैं अपने समुदायवादी जस्टिस को। ये पॉपुलेशन है, तो यहां पे Michael Walzer कहते हैं कि जो हिंदू समुदाय है इसका कल्चर अलग है, इसके सामाजिक नियम अलग है, मुस्लिम समुदाय के सामाजिक नियम अलग है, यहाँ के कल्चर अलग है, सिख धर्म के कल्चर अलग है और यहाँ पे सामाजिक संरचना अलग है। सबसे पहले तो ये बोलते हैं कि हिंदू समुदाय की अगर 80 प्रतिशत पॉपुलेशन है तो कम से कम 80 लोग, 100 में से 80 लोग क्या है वो उन्हें क्या है तात्विक न्याय, सब्सटेंसिव जस्टिस जिसे कहा जाता है, यानी नौकरी में फॉर एग्जाम्पल 100 पोस्ट है तो 80 यहां से लगने चाहिए क्योंकि उनकी ये भागीदारी है। 15 यहां से लगेंगे, 5 यहां से लगेंगे और जितने भी प्रतिनिधि है वो इन संगठनों से चुने होने चाहिए ताकि इनके कल्चर को वो प्रमोट कर सके। तो तभी सामाजिक न्याय होगा जब समूहों के साथ सामाजिक न्याय होगा। Michael Walzer के न्याय के क्षेत्र। वॉल्जार का तर्क है कि न्याय का कोई एक सिद्धांत नहीं हो सकता जो सभी को स्वीकार्य हो, क्योंकि मल्टीकल्चरलिज्म की अवधारणा विकसित हो चुकी है। मल्टीकल्चरलिज्म यानी हिंदू के लिए अलग न्याय है, मुस्लिम के लिए अलग है, सिख के लिए अलग है, क्रिश्चियनिटी के लिए अलग है, सामाजिक आधार पे। ठीक है, जीवन के सभी क्षेत्रों में न्याय का एक ही सिद्धांत लागू नहीं हो सकता। अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में न्याय का सिद्धांत राजनीति के क्षेत्र में अन्यायपूर्ण प्रतीत हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अब यहां पे अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में क्या है, एक आदमी सौ रुपए कमाता है, एक आदमी सौ रुपए कमाता है तो उसके ऊपर टेन परसेंट क्या है, दस प्रतिशत उसके ऊपर क्या है, टैक्स लगाया गया है। क्या यह राजनीति के क्षेत्र में भी न्यायपूर्ण हो सकता है कि एक आदमी सौ रुपए कमा रहा है, उसके ऊपर टेन परसेंट आरक्ष ये टैक्स लगा लगाया गया है, और राजनीति के क्षेत्र में क्या है, सौ यहां पे प्रतिनिधि है और सौ में से क्या है, दस प्रतिनिधि पिछड़े वर्ग से आएंगे, बीस प्रतिनिधि हिंदू से आएंगे, तीस प्रतिनिधि मुस्लिम से आएंगे। तो क्या ये पॉसिबल है? ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये लागू नहीं हो सकता इस तरीके से। जो चीज़ अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में न्याय संगत लगती है हमें, वो हमें राजनीति के क्षेत्र में अन्यायपूर्ण लग सकती है।
Michael Walzer के शब्दों में अलग अलग वस्तुओं और अलग अलग कारणों से अलग अलग एजेंटों द्वारा अलग अलग वितरित किया जाना चाहिए। ये सभी अंतर अलग अलग समझ से उत्पन्न होते हैं जो ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से अलग अलग पृष्ठभूमि का अपरिहार्य उत्पाद है। उदाहरण के लिए प्राचीन ग्रीस में लोग गरीब गरीबों की मदद करने के बजाय स्टेडियम के निर्माण के लिए पैसा देना पसंद करते थे। यह उनकी न्याय की अवधारणा पर आधारित है। वॉल्जार भारत का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि जाति व्यवस्था वर्तमान समय में भी जारी है क्योंकि अधिकांश भारतीयों को इस व्यवस्था से कोई समस्या नहीं है। वे सिस्टम के साथ सदस्यता लेते हैं, जन्म के साथ ही वो अपनी सदस्यता लेते हैं। यह व्यवस्था जारी है क्योंकि उन्हें लगता है कि यह सामान्य बात है। अतः भारतीय लोकतंत्र में जाति की भूमिका स्वाभाविक ही है। वाल्जार के अनुसार समाज में न्याय तभी होगा जब हम एक दूसरे का सम्मान करेंगे। अपने, हमें अपने अर्थ और मूल्य उन लोगों पर नहीं थोपने चाहिए जो ऐसे मूल्यों के साथ अपनी पहचान नहीं बना सकते। बहुत ही सिंपल है इनका न्याय का क्षेत्र कि अलग अलग संस्कृति अलग अलग संस्कृति में अलग अलग प्रकार के न्याय होते हैं अलग अलग प्रकार की व्यवस्थाएँ होती है। आज हम अगर ये कहें कि आ, आपको धर्म को छोड़ना पड़ेगा, आपको मुस्लिम धर्म को छोड़ना पड़ेगा, हिंदू धर्म को अपनाना पड़ेगा, तो ये अन्याय होगा michael walzer के अनुसार। अगर हम ये कहें कि हिंदू राष्ट्र बना दिया जाए और मुस्लिमों के जो अधिकार है वो ख़त्म कर दिए जाए और जैसे अधिकार हिंदुओं को दिए जाते हैं वैसे ही अधिकार मुस्लिमों को दिए जाएं, तो कहीं ना कहीं michael walzer के अनुसार ये अन्याय संगत है। वॉल्जार जस्ट वॉर थ्योरी, तो जस्ट वॉर थ्योरी या जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन भी कहा जाता है कई बार, ये भी इंपॉर्टेंट सिद्धांत है जो michael walzer ने दिया है। Just war just war doctrine, सबसे पहले जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन को यहां पे समझना जरूरी है। जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन एक ईसाई परंपरा से जुड़ी हुई एक अवधारणा है, एक सिद्धांत है। ये सेंट ऑगस्टाइन के लेखों में आपको देखने को मिल सकता है। सेंट ऑगस्टाइन पहले ऐसे ईसाई चिंतक हैं जिन्होंने जस्ट वॉर सिद्धांत को दिया है और आधुनिक समय में जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन को जस्ट वॉर थ्योरी में कन्वर्ट किया है michael walzer ने। जस्ट वॉर सिद्धांत युद्धों के मानवीय और नैतिक पक्षों को समझाने और नियंत्रित करने के लिए एक नैतिक फ्रेमवर्क प्रस्तुत करता है। दोस्तों, आपने देखा होगा महाभारत के अंदर क्या है, युद्धों को लड़ने के लिए कुछ आ, नियम सेट किए होते थे, कुछ नैतिक मूल्य सेट किए होते थे। जैसे जैसे ही दिन ढल जाए तो दिन ढलने के बाद आक्रमण नहीं किया जाएगा, जैसे ही सूर्य उदय होगा वैसे ही युद्ध शुरू होगा और सूर्यास्त के बाद किसी भी प्रकार के हथियारों का प्रयोग वर्जित होता था, किसी के साथ षड्यंत्र नहीं किया जाएगा। और जब भी आपने युद्ध की डिक्लेरेशन करनी है तो आप शंखनाद करेंगे, आप संधि के लिए भी जाएंगे, अगर संधि से बात नहीं बनती है तो आप युद्ध करेंगे। तो ऐसा महाभारत शांति पर्व में भी आपको देखने को मिलता है। तो यही फ्रेमवर्क कहीं ना कहीं michael walzer का रहा है जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन के पीछे। इस सिद्धांत के माध्यम से माइकल युद्धों की न्यायिता और अन्यायता के प्रश्नों पर विचार करते हैं। माइकल के जस्ट वॉर सिद्धांत के प्रमुख तत्व समझना जरूरी है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि जस्ट वॉर सिद्धांत के कौन से आ, प्रमुख तत्व हैं। सबसे पहले कॉज ऑफ वॉर। युद्ध की शुरुआत एक न्यायवादी युद्ध उदाहरण के रूप में होनी चाहिए जो किसी अन्य देश द्वारा अधिकृत है या स्वतंत्रता, अधिकार या मूल्यों के बहाली के लिए लड़ा जाए। कॉज ऑफ वॉर, आप युद्ध इसलिए नहीं लड़ सकते कि आपने किसी और देश के संसाधन हथिया लेने हैं। आप युद्ध इसलिए नहीं लड़ सकते कि आपने अपनी साम्राज्यवादी नीतियां किसी दूसरे देश के ऊपर थोपनी है। आप कॉलोनाइज कॉलोनाइजेशन के लिए युद्ध नहीं लड़ सकते हैं। अगर आपने युद्ध लड़ना है वो तभी तार्किक है, वो तभी उचित है यदि आप क्या है अपने स्वतंत्रता के लिए, अपने अधिकारों के को बचाने के लिए, अपने मूल्यों की बहाली के लिए युद्ध लड़ते हैं। नेसेसिटी ऑफ क्राइसिस, युद्ध को शुरू करने का कारण एक विशेष संकट की आवश्यकता होती है जो अन्य न्यायवादी तरीकों से हल नहीं हो सकता। यानी युद्ध तभी आप कर सकते हैं जब आपने संधि करने के सारे के सारे जो तरीके हैं वो उपयोग में ला दिए हैं, कोई भी हल आपको युद्ध के सिवा नहीं दिखता है, तभी आप युद्ध कर सकते हैं, तभी ये न्यायसंगत कहलाएगा। राइटियसनेस मीन ऑफ वॉर, यानी युद्ध के लिए साधनों का उचित और अनुपयुक्त उपयोग किया जाना चाहिए। अनुपयुक्त नहीं, उपयुक्त होगा ये, उपयुक्त यानी आपने जो मींस, जो आपने साधन प्रयोग करने हैं वो उचित प्रयोग करने हैं। जैसे आज के टाइम में अगर हम बात करें, अगर आपके ऊपर गोलियों से हमला हुआ है पाकिस्तान के द्वारा, तो आप ये नहीं करोगे कि आप सीधा उनके ऊपर एटॉमिक बम गिरा दोगे और पूरा पाकिस्तान आप खत्म कर दोगे। आपके, आपको क्या है, राइटियसनेस होनी चाहिए, साधनों का उचित उपयोग किया जाना चाहिए, अन्यथा युद्ध को न्याययुक्त नहीं माना जाएगा। अगर आपके साथ झड़प हुई है, आपके साथ लात घूसे चले हैं बाउंड्री के ऊपर और आप उसके बदले में मिसाइल दाग दो, तो वो भी कभी भी उपयुक्त नहीं माना जाएगा इस थ्योरी के अनुसार। नेक्स्ट है राइटियसनेस ऑफ इंटेंट, यानी युद्ध के परिणाम स्वरूप होने वाले लक्ष्यों की न्यायिकता का समर्थन करना महत्वपूर्ण है। लक्ष्य जो होते हैं, आपका इंटेंट जो होता है, लक्ष्य राष्ट्रीय सुरक्षा हो सकती है, स्वतंत्रता के प्रति समर्पण इत्यादि हो सकते हैं। और लास्ट इसमें है रिस्पेक्ट फॉर सिविलियन, यानी युद्ध के दौरान सिविल जनता का सम्मान किया जाना चाहिए। सिविल जनता को किसी भी प्रकार की हानि, उनके घरों को, उनके जो फूड से रिलेटेड उनकी सिक्योरिटी है, किसी भी प्रकार का उसका हनन नहीं हो, होना चाहिए। तो ये है just war theory Michael Walzer की। आगे देखते हैं Michael Walzer का कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का सिद्धांत। जटिल समानता न्याय का एक सिद्धांत है जिसे Michael Walzer ने 1983 में स्फीयर्स ऑफ जस्टिस में प्रकाशित किया है। Michael Walzer के कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी सिद्धांत का मुख्य उद्देश्य सामाजिक न्याय और समानता के प्रश्नों का समाधान करना है। कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी के कुछ प्रमुख तत्व इस प्रकार है। तो पहले आपने क्या है, इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इन्होंने कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी क्या है, स्फीयर्स ऑफ जस्टिस नामक किताब में 1983 में प्रकाशित किए हैं। और कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का मुख्य जो उद्देश्य है वो सामाजिक न्याय और समानता के प्रश्नों का समाधान करना है, सोशल जस्टिस और इक्वालिटी। तो सबसे पहले देखिए, आपको इसी पॉइंट से समझ आ जाएगा कि आखिर कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी है क्या। Understanding different dimension of equality. Equality क्या है, कॉम्प्लेक्स है क्योंकि इक्वालिटी के बहुत सारे डायमेंशन हैं। हम इक्वालिटी का सिर्फ एक डायमेंशन नहीं देख सकते। आप बोलोगे कि सभी के अंदर क्या है, पैसा क्या है, इक्वल डिवाइड कर दो तो वो जस्टिस हो गया। इकोनॉमी के आधार पर जस्टिस, आप सोशल, सोशली भी तो उनका देखो, आप economic justice, social justice, political justice, cultural, multicultural, ये सारे जो जस्टिस है उन सबको मिला के एक इक्वालिटी बनती है और इस इक्वालिटी को इसीलिए कॉम्प्लेक्स कहा गया है। ठीक है, तो इस पॉइंट को आप देखिए, understanding different dimension of equality.
Walzer का मानना था कि समानता का एक ही रूप नहीं हो सकता, बल्कि इसमें विभिन्न पहलू होते हैं, जैसे सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक इत्यादि। उन्होंने इन सभी पहलुओं को समझने का प्रयास किया और सामाजिक न्याय के प्रति विभिन्न संदर्भों में इन्हें समायोजित करने का प्रोत्साहन किया है। नीड ऑफ इक्वालिटी, उन्होंने समाज में न्याय के साथ समानता को प्रोत्साहित किया है और विभिन्न वर्गों के लोगों को एक दूसरे के साथ अधिक समान दृष्टिकोण से देखने का प्रोत्साहन दिया है। Support for social justice, Walzer ने सामाजिक न्याय का समर्थन किया है। उन्होंने समाज में न्याय के लिए संरचनाओं और नीतियों को ऐसा बनाने की मांग की है जिससे समाज में विभाजन और असमानता को कम किया जा सके। जुडिशियस बैलेंसिंग, यानी उन्होंने समाज में विभिन्न समाजशास्त्रीय और नैतिक मूल्यों को ध्यान में रखते हुए संरचनाओं को समीक्षण किया है। तो यहाँ पे सिंपल वर्ड में अगर आप वर्ड में अगर आपको मैं समझाने की कोशिश करूं, कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी क्या है? कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का मतलब है कि इक्वालिटी का केवल एक ही पक्ष नहीं हो सकता है, वो समानता आर्थिक हो सकती है, राजनीतिक हो सकती है, सामाजिक हो सकती है, सांस्कृतिक हो सकती है। और जब इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखकर आप जस्टिस करते हैं, इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखकर जब आप समानता को सोचते हैं तो वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाती है। आप जब किसी के साथ पॉलिटिकल इक्वालिटी स्थापित करने की कोशिश करते हैं तो कहीं उसके साथ इकोनॉमिक इनइक्वालिटी तो नहीं हो रही है। जब आप सोशल जस्टिस उसको देना चाह रहे हैं, कहीं पॉलिटिकल इनजस्टिस उसके साथ तो नहीं हो रहा है। जब आप उसको इकोनॉमिक जस्टिस देते हैं तो इकोनॉमिक जस्टिस के साथ क्या सोशल जस्टिस भी हो रहा है? Political justice, social justice, economic justice, ये आपस में गुथे हुए हैं और इन सभी को ध्यान में रखना होता है, इसलिए इक्वालिटी क्या है, कॉम्प्लेक्स है। तो सबसे लास्ट में मूल्यांकन देख लेते हैं इनका। Michael Walzer एक समुदायवादी या समुदायवादी कम्युनिटेरियन चिंतक है, जिन्होंने न्याय को समुदाय आधारित मानते हुए न्याय का समुदायवादी विचार प्रतिपादित किया है। अन्य विचार विचारों में न्याय संगत युद्ध और जटिल समानता इनके प्रमुख विचार है, जो अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की एक वीडियो जिसमें हमने Michael Walzer के राजनीतिक विचारों को समझने की कोशिश की। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you, thanks for watching.